नमस्कार, मैं हूं gopal, आप देख रहे हैं SCIENCE ACADEMY. SCIENCE ACADEMY में आपका स्वागत है। पिछले वीडियो में आपने देखा था कि रेशियो प्रोपोर्शन का सवाल कराया गया था। अब उसको आगे बढ़ाते हुए आज आपके लिए कुछ और सवाल लेके आया हूं। तो चलते हैं आज के सवाल नंबर वन पे। सवाल नंबर वन, पिछले वीडियो में आपने देखा था सेम सवाल एक फिर आया है। एक थैली में एक रुपया पचास पैसा एवं पच्चीस पैसा के कुल तीन सौ चालीस सिक्के हैं। इनके मूल्यों का अनुपात पाँच अनुपात चार अनुपात एक हो तो पच्चीस पैसा के सिक्कों की संख्या बताइए। तो ऐसा सवाल आपको सेम टू सेम पिछले वीडियो में बताया गया है, एक बार फिर से देखिए। जब ऐसा सवाल आता है तो जिसमें मूल्यों का अनुपात दिया रहता है तो उसको हम लोग क्या करते हैं, उस अनुपात को सिक्कों की संख्या के अनुपात में कन्वर्ट करते हैं। और इसका एक आसान सा तरीका है, हम पहले इसको लिखते हैं, यानी कि पाँच अनुपात चार अनुपात एक। तो यह देखिए, यह एक रुपया वाला है और दूसरा जो है यह है पचास पैसा वाला और तीसरा है पच्चीस पैसा वाला। ठीक है, तो इसको सिक्कों की संख्या में कन्वर्ट करने के लिए यह तो दिया गया है मूल्यों का अनुपात, इसको कन्वर्ट करने के लिए इसको क्या करते हैं, सभी को रुपया में कन्वर्ट करते हैं। तो एक रुपया तो ये पहले से है, यह पचास पैसा को रुपया करने के लिए दो से गुना करना पड़ता है, इसलिए अनुपात में हम लोग कर देंगे दो से गुना, और इसको चार से गुना करना पड़ता है, इसलिए अनुपात में कर देंगे चार से गुना। अब हमारा यह बन गया सिक्कों की संख्या का अनुपात। क्या बन गया, पाँच अनुपात आठ अनुपात चार। यह हो गया सिक्कों की संख्या का अनुपात। अब क्वेश्चन में देखते हैं सिक्कों की संख्या कितना है। तो सिक्कों की संख्या कितना है, तीन सौ चालीस कुल सिक्के हैं। तो सभी अनुपात को जोड़ेंगे तो वह क्या होगा, तीन सौ चालीस होगा। यानी कि पाँच सॉरी पाँच चार नौ आठ कितना हुआ, सत्रह। यानी कि इस सत्रह का जो वैल्यू है वह आपका है तीन सौ चालीस। तो एक का वैल्यू कितना होगा आपका, सत्रह दूनी चौंतीस, यानी एक का वैल्यू आपका हो जाएगा बीस, यानी वन का वैल्यू निकल गया बीस। आपको किसका वैल्यू पूछ रहा है, पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या। पच्चीस पैसे के सिक्कों का अनुपात कितना है, चार है। इसका मतलब चार के बराबर कितना हो जाएगा, अस्सी, और अस्सी सवाल का आंसर है। ठीक है, एक बार और देख लीजिए कि जब भी मूल्यों का अनुपात में सिक्का दिया रहे तो उसको संख्या सिक्का की संख्या के अनुपात में करने के लिए सभी को हम रुपयों में कन्वर्ट कर देते हैं तो वो कन्वर्ट हो जाता है। तो एक रुपया वाला में कुछ नहीं करना है, पचास पैसा वाला को रुपया में करने के लिए दो से गुना, तो हमने अनुपात में दो से गुना कर दिया। पच्चीस पैसा में चार से गुना करना पड़ेगा तो अनुपात में चार, तो अब ये हो गया पाँच और चार दूनी आठ, चार एकम चार, तो यह बन गया सिक्कों की संख्या का अनुपात, यानी कि पाँच, आठ और चार का अनुपात में बन गया। आप जानते हैं क्वेश्चन में दिया गया सिक्कों की संख्या कितना है, तीन सौ चालीस, तो सभी का योगफल क्या होगा, तीन सौ चालीस होगा। तो इसको सभी को जोड़े तो सत्रह बराबर तीन सौ चालीस, एक बराबर बीस। आपको पूछा गया था पच्चीस पैसे के सिक्कों की संख्या, तो वह है चार, चार बराबर अस्सी, और यही इस सवाल का आंसर है। ओके, चलिए अगला चलते हैं। अगला सवाल है सीता और गीता की आमदनी का अनुपात। आमदनी माने क्या होता है, इनकम, यानी कि income of Sita and Geeta is eight ratio eleven and their expenditure is, यानी कि उनका खर्च क्या है, सात अनुपात दस है। यदि प्रत्येक की बचत एक हज़ार रुपया यानी वन थाउजेंड रुपया हो तो सीता की आमदनी बताइए कितना है। तो देखिए ऐसे सवाल बिल्कुल उंगली पे बना सकते हैं, सिंपल सी आप समझिए। अनुपातिक राशि देखिए यह इनकम दिया हुआ है, इनकम है आठ अनुपात ग्यारह में और इनका एक्सपेंडिचर दिया गया है सात अनुपात दस में। तो देखिए सिंपल समझिए, सीधा सा बात, आठ रुपया आप कमाइएगा, सात रुपया खर्चा कीजिएगा, ग्यारह रुपया कमाइएगा, दस रुपया खर्चा कीजिएगा, तो बचत कितना होगा, यानी कि सेविंग आपका कितना होगा। देखिए इसका सेविंग वन हुआ और इसका भी सेविंग वन हुआ, और क्वेश्चन में बोला है कि प्रत्येक का सेविंग माने कि बचत कितना है, एक हज़ार रुपया है। इसका मतलब हुआ इस वन का वैल्यू कितना है, देखिए इसका भी वन आया, इसका भी वन हुआ, उसने प्रत्येक का बोला, देखिए दोनों का वन आ गया, इसका मतलब सही है। तो एक का वैल्यू उन्होंने कितना बोला, एक हज़ार, इसका मतलब एक बराबर कितना है, एक हज़ार है। तो आपको क्या बोला है, सीता की आमदनी, ये सीता का है, ये सीता है और ये गीता है। सीता की आमदनी कितना है, आठ है, अतः इसका आंसर क्या होगा, सीता की आमदनी आठ हज़ार होगा। तो आठ के बराबर कितना हो जाएगा, आठ हज़ार, और यही इस सवाल का आंसर है। अब देखिए ये तो हो गया। अब चलते हैं सवाल नंबर तीन पर, ठीक है। देखिए सवाल नंबर तीन में क्या है, फिर से इनकम और एक्सपेंडिचर का बात है। तो इसमें होता क्या है, थोड़ा सा और ध्यान दीजिए। सवाल बदल, जैसे जैसे आपको आगे ले जा रहा हूँ सवाल आपका बदल रहा होगा, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। ए तथा बी की वार्षिक आय का अनुपात तीन अनुपात दो है और खर्चा पाँच अनुपात तीन है। अब देखिए हो गया लफड़ा, दिक्कत हो गया। कमाता आदमी है तीन और खर्चा कर रहा है पाँच, ठीक है। तो देखिए इसको क्या करते हैं, पहले लिख लेते हैं। यह है ए और यह है बी। इसका जो इनकम है वह है थ्री रेशियो टू में है और फिर से इसका एक्सपेंडिचर माने खर्चा कितना है, पाँच रेशियो तीन में है। अब सवाल में हो गया क्या दिक्कत कि आदमी कमा रहा है तीन रुपया और खर्च कर रहा है पाँच रुपया, यह कैसे हो गया। तो ऐसा सवाल जब भी आए तो इसके लिए आपको जानते हैं कि कमाया हुआ धन उसका क्या होना चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए। तो ऐसे सवाल में करते क्या है, इसके लिए आपको एक थोड़ा सा चीज़ समझना होगा, इसको समझिए तब करके दिखाएंगे। जैसे देखिए कोई अनुपात आपको दिया हुआ है, अनुपात इसका मतलब है कि अगर कोई अनुपात मान लेते तीन अनुपात दो है, तो इसमें हम कहें कि सभी में किसी एक संख्या से गुना कर दीजिए तो क्या होगा, क्या इसका अनुपात बदल जाएगा? नहीं बदलेगा। क्यों? जैसे कि इसको हम दो से गुना तो इसको भी दो से गुना कर दिए, यह हो गया छः और यह हो गया चार। कहेंगे छः और चार का अनुपात निकालो तो इसका अनुपात फिर हो जाएगा तीन अनुपात दो। इसका मतलब हुआ किसी अनुपात में किसी संख्या से गुना कर देने पर उसके अनुपात में कोई असर नहीं पड़ता। उसी प्रकार उसमें भाग भी यदि दे देते हैं, जैसे यदि आपको कोई कह दे छः अनुपात चार लिखा हुआ, इसका वास्तविक अनुपात कितना होगा, तीन अनुपात दो। अगर इसमें हम कह दे इसमें भी दो से भाग, इसमें भी दो, तो क्या हो जाएगा, तीन अनुपात दो। देखिए भाग देने पर भी तीन अनुपात दो आया, बिना भाग देकर कटा देते तो भी तीन अनुपात दो आता। यानी कि किसी अनुपात में प्रत्येक में सेम संख्या से गुना कर दे कि भाग कर दे, उसके अनुपात में कोई असर नहीं पड़ता। यह आपका एक कंसेप्ट हो गया, ठीक है। इसको आप लोग समझ लेंगे। एक बार मैं लिख देता हूँ, आप लोग उतार लीजिए। किसी अनुपात में किसी संख्या से गुना या भाग करने पर उसमें कोई अंतर नहीं पड़ता है।
कोई अंतर नहीं पड़ता है। ठीक है, ये बात जब आप सीख चुके हैं तब इस सवाल पर हम लोग आते हैं। इसको मिटा दें, यानी कि जब आपको सवाल आ जाए कि आमदनी कम हो रहा, खर्च अधिक हो रहा, तो उस अनुपात को किसी संख्या से गुना करके आमदनी को खर्चा से ज़्यादा करने की कोशिश कीजिए, तभी तो आप खर्च कर पाइएगा। तो देखते हैं इस सवाल में आमदनी को हम लोग कर देते हैं दो से गुना। क्यों दो से गुना कर देंगे? देखिए खर्चा से ज़्यादा हो गया, यानी कि प्रत्येक में हम दो से गुना कर दिए तो देखिए अब ये नया वाला हो गया, यह हो गया छः, यह हो गया चार, यह इसका इनकम हो गया और एक्सपेंडिचर पाँच और तीन के अनुपात में है। तो इसका क्या होगा, ये हुआ इनकम, एक्सपेंडिचर यानी कि सेविंग इसका वन हो जाएगा, इसका भी सेविंग वन होगा। और क्वेश्चन में क्या बोला है कि प्रत्येक का सेविंग पूरे वर्ष का ये वार्षिक था वह भी एक हज़ार है। इसका मतलब फिर से बोल रहा है कि एक बराबर कितना है आपका एक हज़ार। आपको क्या पूछ रहा है, तो ए की वार्षिक आय, तो ए की वार्षिक आय यह है छः, तो यानी कि छः बराबर कितना हो जाएगा छः हज़ार, और छः हज़ार इस सवाल का आंसर है। ठीक है, अब देखिए अगला सवाल जो है इसके बाद वह भी एक कंसेप्चुअल सवाल है। ठीक है, उसको सिर्फ कंसेप्ट आपको सीखना है। ठीक है, एक होता है मिश्र अनुपात। अभी तक आपने पढ़ा था कि समान अनुपात, सतत अनुपात, एक होता है मिश्र अनुपात। तो सवाल नंबर आप देखिए चार, कहता है दो अनुपात तीन कोमा छः अनुपात ग्यारह कोमा ग्यारह अनुपात दो का मिश्र अनुपात निकालिए। तो इसके लिए आपको करना क्या होता है, मिश्र अनुपात का मतलब होता है सभी अनुपात का प्रथम राशि का गुणनफल अनुपात, फिर होता है सभी राशि के द्वितीय, सभी अनुपात का द्वितीय राशि का गुणनफल, उसका जो अनुपात होता है वही होता है मिश्र अनुपात। ठीक है, तो देखते हैं मिश्र अनुपात कैसे होता है। दो अनुपात तीन है, दूसरा इसके बाद है छः अनुपात ग्यारह, तीसरा आपका है ग्यारह अनुपात दो। इसका मिश्र अनुपात आपको निकालना है। मिश्र अनुपात मतलब पहला को पहला से, यानी कि दो गुना छः गुना ग्यारह अनुपात, फिर दूसरा को दूसरा से तीन गुना ग्यारह गुना दो, तो इसका अनुपात हो जाएगा तीन गुना ग्यारह गुना दो। इसका आप सॉल्यूशन कर लीजिए, यही आपका हो गया मिश्र अनुपात। क्या हो गया? मिश्र अनुपात। तो इसमें क्या होगा, अनुपात में क्या देखते हैं, इसका मतलब एक दूसरे से कटेगा, बटा होता है, तो इसका मतलब देखिए सबसे पहले 11 से 11 कट गया आपका, यह 2 से 2 कट गया, तो बच कितना गया इधर 6 और 3, यानी कि 3 दूनी के 6 और 3 एकम 3, एक बार में, इसका मतलब दो अनुपात एक, इसका मिस अनुपात कितना आ गया, दो अनुपात एक आ गया, मिस अनुपात हो गया। अब एक कंसेप्ट आपको फिर से सीखना है, ठीक है, और आज हो जाएगा आपका रेशियो का चैप्टर ख़त्म। इसके बाद आप जो कहिएगा वो होगा, लेकिन मेरा ये है कि मैं आपको इसका कुछ प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन आपको दिखाऊंगा और आपके सामने बना के दिखाऊंगा, ठीक है। तो आज अब देखते हैं एक कंसेप्चुअल सवाल, इसको पहले सीखेंगे। जैसे आप देखिए, यदि आपको दिया गया है ए बटा में एक्स बराबर बी बटा में वाई बराबर सी बटा जेड, ऐसा यदि दिया है तो ये सब एक अनुपात है, ठीक है। तो इसके बराबर देखिए, इसके बराबर क्या हो सकता है, इसी के बराबर, इसके बराबर हो सकता है a plus B plus C, नीचे हो सकता है x plus Y plus Z, या इस, ये सभी इस, ये तीनों के बराबर है, तो ये इसके सिंगल के बराबर भी है, सिंगल के बराबर, ये सब जोड़ दिया वो भी बराबर है। इसके बराबर फिर देखिए यह भी हो सकता है किसी दो का योगफल, देखिए तीनों का योगफल बटा तीनों का योगफल, किसी दो का योगफल बटा में दो का योगफल, यानी कि ऐसे भी हो सकता है ए प्लस बी बटा में एक्स प्लस वाई, फिर बराबर बी प्लस सी बटा में वाई प्लस जेड, फिर इसी के बराबर हो सकता है ए प्लस सी बटा में एक्स प्लस जेड। तो यानी कि जिस कंडीशन में इसका लिया जाए उस कंडीशन में नीचे वाला का भी ले लीजिए तो सभी आपस में बराबर होता है। और इस कंसेप्ट पर एक सवाल है, यदि आपको यह कंसेप्ट नहीं पता हो तो आगे वाले सवाल का आप आंसर नहीं दे सकते हैं। तो इसका आप लोग ध्यान से इसको लिख लीजिए। यदि ए बटा में एक्स, बी बटा में वाई और सी बटा में जेड बराबर है तो A plus B plus C बटा में x plus Y plus Z बराबर होंगे। फिर बराबर होगा ए प्लस बी बटा में एक्स प्लस वाई, फिर बराबर होगा बी प्लस सी बटा में वाई प्लस जेड, फिर बराबर ए प्लस सी बटा में एक्स प्लस जेड। यह सब आपस में बराबर होते हैं। तो चलते हैं लास्ट सवाल पे। लास्ट सवाल आपका है सवाल नंबर पाँच। इसमें क्या बोल रहा है, देखिए दिया गया है पी बटा टू।
बराबर है क्यू बटा थ्री बराबर है आर बटा फोर। तो पूछ रहा है P plus Q plus R बटा नाइन बराबर व्हाट. इनमें से ऑप्शन दिया है P बटा क्यू, आर बटा थ्री, क्यू बटा थ्री और आर बटा क्यू। तो अब देखिए इस सवाल को देखिए और इस कंसेप्ट को आप देखिए, जैसा ये सवाल ये कंसेप्ट है उस प्रकार से सवाल भी है। P बटा टू, क्यू बटा थ्री और यही है ए बटा एक्स, इस प्रकार। इसमें से ये सब देख रहे हैं, यही सब इसका कोई आंसर होगा। और इसमें से कोई क्वेश्चन है तो इस क्वेश्चन के बराबर में ऐसा वाला, माने कि इसमें से कोई भी क्वेश्चन है तो इसमें से कोई भी इसका आंसर होगा। तो देखिए क्वेश्चन आपको इस प्रकार से दिख रहा होगा। देखिए क्वेश्चन है, तीनों ऊपर वाला जोड़ दिया, फिर नीचे तीनों वाला जोड़ दिया है। तो इसके बराबर देखिए यदि ऑप्शन में ऐसा कुछ है तो वह भी आंसर होगा, ऐसा कुछ है तो वह भी आंसर होगा, ऐसा कुछ है तो वह भी आंसर होगा, इसमें से कोई कुछ है तो वह भी इसका आंसर होगा। तो देखिए इसमें से कोई है तो इसका मतलब वह आंसर होगा। तो एक आंसर आप देखिए P बटा क्यू इसमें से कोई नहीं है, Q बटा थ्री कोई ऑप्शन है, हाँ जरूर है। अतः इस सवाल का आंसर जो है यह क्या हुआ, सी नंबर हुआ इस सवाल का आंसर। ठीक है, आशा करते हैं क्लास आपको अच्छा लग रहा होगा। यदि आपको वीडियो अच्छा लगे प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करें। और अच्छे अच्छे वीडियो पाने के लिए आप क्या करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से ज़रूर कर लें और बेल आइकन को दबा के ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करें। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye.